हेलो एवरीवन, बताऊंगा इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे फैक्ट के बारे में मैथमेटिक्स के जो कि जनरली student गलत करते हैं और मोस्ट ऑफ टाइम उस गलती की वजह से हमारा क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो ध्यान से समझिए, बने रहिए अंत तक, देखिएगा फैक्ट क्या है। सबसे पहले आप यहाँ पर समझिए कि जनरली हम यूज़ क्या करते हैं। जैसे मैं दो वैल्यू यहाँ पर लिख रहा हूँ, जैसे देखिएगा रूट सिक्सटीन मैंने यहाँ पर लिखा और रूट सिक्सटीन लिखने के बाद जनरली हम क्या करते हैं, प्लस माइनस फोर लिख देते हैं इसके इक्वल में, ठीक है। और ऐसा कभी नहीं होता है, दिस इज़ रॉन्ग। और ये रॉन्ग क्यों है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इसके बाद मैं एक चीज़ और आपको बता देता हूँ। जैसे x square equals to अगर कहीं सिक्सटीन लिखा है और सिक्सटीन लिखा है तो हम जब एक्स की वैल्यू निकालते हैं तो जनरली हम क्या करते हैं, वहाँ पर फोर लिख देते हैं, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ फोर, ठीक है, जो कि यहाँ पर भी ये रॉन्ग होगा। तो इन दोनों में क्या मिस्टेक हो रही है वो ध्यान से समझिए। अब देखिएगा यहाँ पर अगर मैं बात करूं कि एक्स स्क्वायर है तो एक्स क्या है, एक वेरिएबल है और जो कि दो वैल्यू रखता है, क्योंकि यहाँ पर दो, यहाँ पर इसकी पावर कितनी है, दो है। तो ध्यान से समझिए कि यहाँ पर जब एक्स की पावर दो है तो यहाँ जो वैल्यू मिलने वाली है वो दो वैल्यू मिलेंगी। तो हमेशा जब हम x square equals to sixteen लिखते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि रूट हम दोनों तरफ लेते हैं, ठीक है। दोनों तरफ अगर हम रूट लेंगे तो हमें यहाँ से जो वैल्यू मिलेगी वो वैल्यू क्या मिलेगी, प्लस माइनस फोर मिलेगी, ठीक है। एक वैल्यू प्लस में होगी और एक वैल्यू माइनस में होगी, ठीक है। लेकिन एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि ये रूट जो है वो हमेशा और हमेशा एक पॉजिटिव वैल्यू रखता है, ठीक है, एक पॉजिटिव क्वांटिटी रखता है, हमेशा ध्यान रखना। तो मैंने अगर ऐसा बोला कि root is a positive quantity, तो आप, आप यहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि यहाँ पर ये माइनस फोर क्यों लिया जब ये पॉजिटिव क्वांटिटी है। तो आप ध्यान से समझिए, अगर आप माइनस फोर का स्क्वायर करेंगे तो आपको प्लस का सिक्सटीन ही मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर रूट जो है वो एक पॉजिटिव क्वांटिटी। तो एक चीज़ तो आपको यहाँ पर क्लियर हो गई। अब हम बात करते हैं दूसरी बात पे कि यहाँ पर root sixteen is equals to plus minus four क्यों नहीं होता। तो ध्यान से समझिए, जब हम रूट सिक्सटीन लिख रहे होते हैं तो ये पर्टिकुलर सिर्फ और सिर्फ रूट सिक्सटीन है और ये जो वैल्यू है सिक्सटीन वो वैल्यू रखता है रूट में, ठीक है, रूट सिक्सटीन वैल्यू रखता है। तो आप यहाँ पर समझिएगा कि वहाँ पर था एक्स स्क्वायर, इसीलिए वहाँ पर एक्स के कितनी वैल्यू होना था, दो वैल्यू होना था। बट यहाँ पर तो रूट सिक्सटीन है, तो रूट सिक्सटीन है तो सिक्सटीन अगर हम अंदर इसको फैक्टराइज करें तो फोर इंटू फोर होगा और फिर इसको बाहर निकालें हम, क्योंकि रूट का मतलब क्या होता है वन अपॉइंट टू, तो फोर की पावर हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर टू, और रूट का मतलब होता है वन अपॉइंट टू, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं वन अपॉइंट टू, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, मतलब फोर ही आंसर आएगा, वो भी प्लस में, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना, अगर कोई वैल्यू रूट में लिखी हुई है और वो किसी पर्टिकुलर संख्या का स्क्वायर है, जैसे फॉर एग्जांपल रूट ट्वेंटी फाइव, तो हमेशा इसका आंसर फाइव होगा। लेकिन अगर कभी ऐसा लिखा है कि x square equals to twenty five, तो इसका आंसर हमेशा और हमेशा प्लस माइनस फाइव होगा। तो ये था आज का हमारा इंपॉर्टेंट फैक्ट, और इसमें अब आपको गलती नहीं करना है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोगों को पता चल जाए कि एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर की जब हम वैल्यू निकालते हैं तो प्लस माइनस फाइव आएगी, प्लस माइनस में आएगी। और अगर रूट में किसी संख्या का वर्ग लिखा हुआ है तो सिर्फ और सिर्फ एक ही वैल्यू उसकी आंसर होगी। तो शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, लाइक करें अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you very much.